हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? क्या आपको भी है बैक पेन? तो आप आए हैं बिल्कुल सही जगह, क्योंकि इस वीडियो में हम बताएँगे आपको 10 ऐसी बायोमैकेनिकल टिप्स जो आपको back pain, spondylosis, listhesis, disc slip जैसी बीमारियों से रखेगी कोसों दूर। लेकिन क्यों ना पहले बैक पेन से रिलेटेड कुछ तथ्य जान लें। क्या आप जानते हैं हमारे देश भारत में 60 से 80 प्रतिशत लोग कभी ना कभी अपनी ज़िंदगी में बैक पेन का शिकार बनेंगे? और अगर नंबर्स की बात करें, हम्म, ये है 95 करोड़। क्या कहा? और इस फिगर में 55 परसेंट लगभग लेडीज़ हैं और 45 परसेंट मेन। यहाँ भी महिलाएँ आगे। और अगर आपकी उम्र है 35 वर्ष से ऊपर तो ये रिस्क 9 टाइम्स बढ़ जाता है। और बैक पेन की वजह से 26 परसेंट लोग अपना प्रोफेशन चेंज करने पर मजबूर हो जाते हैं। और भारत के हर स्टेट में 8 प्रतिशत लोग इसकी वजह से डिसेबिलिटी में अपना जीवन व्यतीत करते हैं। खैर चलिए अब बात करते हैं इस 95 करोड़ के आंकड़े को और जो भारतवासी इतना पैसा खर्च करते हैं बैक पेन पर, उसको कम कैसे किया जाए। क्या आपने कहा ये मुश्किल है? नहीं दोस्तों, यह है बिल्कुल आसान काम। इसके लिए आपको अपनानी होंगी ऐसी 10 हैबिट्स जो रखेंगे आपको बैक पेन से दूर और उसके साथ साथ आप होंगे ज़्यादा एफिशिएंट, आपकी लाइफ में होगा कम स्ट्रेस और आप जी पाएँगे एक बेहतर लाइफ। तो चलिए अब बात करते हैं उस पहली हैबिट की जो आपको फॉलो करनी है। रिटेन नॉर्मल स्पाइन कर्व्स, यानी कि जो हमारे स्पाइन के गर्दन में, पीठ में और कमर में नेचुरल कर्व्स प्रेजेंट हैं, उनको हमें हमेशा मेंटेन करने की कोशिश करनी चाहिए, चाहे हम स्टैटिक पोजीशन में हों या फिर डायनेमिक पोजीशन में, चाहे हम बैठे हों, खड़े हों या फिर कोई काम कर रहे हों। फॉर एग्जाम्पल, जब हम कोई 20 किलो का वज़न उठाने की कोशिश करते हैं और अपने घुटने मोड़ कर उसको उठाते हैं तो हमारी जो लंबर स्पाइन है उस पर लोड पड़ता है लगभग 210 केजी। लेकिन अगर वही वेट आप कमर झुकाकर उठाने की कोशिश करेंगे तो लोड पड़ेगा 340 केजी अप्रॉक्सीमेटली। ये एग्जाम्पल क्लियरली दर्शाता है कि नॉर्मल कर्व्स को रिटेन करना कितना इंपॉर्टेंट है। हैबिट नंबर दो, prevention of sustained wrong postures, यानी कि बहुत लंबे समय तक रॉन्ग पोस्चर्स को एक्वायर करके रखना, और ये ज़्यादातर लोगों के वर्क प्लेसेस पे होता है। अगर आपका वर्क प्लेस डिमांड करता है कि आप बहुत देर तक खड़े रहें या फिर बहुत देर तक बैठे रहें, तो ये पॉसिबल है कि थक कर आप रॉन्ग पोस्चर्स एक्वायर कर लेंगे। इसीलिए इसको काउंटर करने के लिए आप फ्रीक्वेंट ब्रेक्स लीजिए। हर 45 मिनट या एक घंटे में अपनी सीट से उठिए और अपनी बॉडी को स्ट्रेच कीजिए, खासकर अपनी नेक और lower back को। और अगर आपका वर्क प्लेस डिमांड करता है कि आप बहुत देर तक खड़े रहें अपनी जॉब पर, तो अपने बॉडी वेट को ऑल्टरनेटिवली अपने लेग्स पर शिफ्ट करते रहें और मूव अराउंड करते रहें। Habit number three, standing to sitting and vice versa. ये एक ऐसी एक्टिविटी या कहिए पोस्चरल चेंज है जो हम दिन में अनगिनत बार करते हैं, इसलिए ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हमारे बैक पेन होने में और ना होने में। जब भी आप चेयर पर बैठते हैं या फिर चेयर से खड़े होते हैं तो अपने आर्म रेस्ट का इस्तेमाल ज़रूर करें। जब आप ऐसा करते हैं तो आपके लंबर रीजन पर लगभग 30% तक कम लोड पड़ता है। और जब भी आप चेयर से उठने लगें तो पहले एज पर आ जाएं चेयर के और बिना कमर को झुकाए सीधे खड़े हो जाएं। हैबिट नंबर चार, लाइंग डाउन। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें मैं क्या गलत कर सकता हूँ, ये तो मेरी फेवरेट पोजीशन है। तो आइए बताते हैं इसके लिए भी कुछ टिप्स। आपका जो बेड है वो एक फर्म बेस वाला होना चाहिए, हो सके तो वो वुडन हो। दूसरी चीज़, आपका जो मैट्रेस है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट या फ्लफ़ी नहीं होना चाहिए, वो भी थोड़ा फर्म होना चाहिए। और सोने में आप ज़्यादा से ज़्यादा साइड लाइंग पोजीशन एक्वायर करें, यानी कि करवट लेकर। अपनी नेक के नीचे एक उचित मोटाई वाला पिल्लो ज़रूर लें, जिससे कि आपकी नेक ना तो ज़्यादा उठी हुई हो ना ही बेड की तरफ धंस जाए, और उस पिल्लो को shoulders तक इंसर्ट कर लें। और अगर ज़रूरत हो तो एक पिल्लो अपने नीज के बीच में सपोर्ट के लिए रखें। Habit number five, sitting up from lying. अगर आप बैक पेन के पेशेंट हैं तो ये पॉइंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी आप बेड से उठने लगें तो सबसे पहले करवट वाली पोजीशन एक्वायर कर लें, जिस तरफ आपको उतरना है उस तरफ फेस कर कर। दोनों हाथों के सपोर्ट से अपने ट्रंक को सीधा रखते हुए सिटिंग में आ जाएं और इस दौरान अपने एब्डोमिनल मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट कर कर रखें। एक बेसिक रूल याद रखें कि आपका फेस और आपके टोस हमेशा एक डायरेक्शन में पॉइंट करते रहने चाहिए। हैबिट नंबर सिक्स, sneezing और coughing. जी हाँ, हम जानते हैं कि ये डिफ़िकल्ट है क्योंकि ज़्यादातर ये एक्टिविटी इनवॉलेंट्री होती है, यानी कि बिना आपकी मर्ज़ी के। लेकिन फिर भी अगर आपकी बॉडी आपको टाइम दे तो खड़े होकर अपनी बैक पर हाथ रखते हुए थोड़ा सा पीछे की ओर झुक जाएं, ताकि सडन फॉरवर्ड फ्लेक्शन की वजह से आपकी नेक में कोई इंजरी ना हो जाए।
Habit number seven, forward bending. यह वो एक्टिविटी है जिसमें सबसे ज़्यादा इंजरीज होती हैं बैक की, इसलिए इसमें हमें हमेशा सावधान रहना चाहिए। चाहे हम घर में कोई काम कर रहे हों, सिलेंडर उठा रहे हों, किचन में कोई काम कर रहे हों, या फिर अपनी वर्क प्लेस पर कोई सामान उठा रहे हों, या इवन जब आप जिम में वेट्स उठा रहे हैं डेड लिफ्ट्स के दौरान, यह पोस्चरल चेंज सबसे ज़्यादा प्रोन है बैक इंजरीज़ के लिए। इसीलिए अगर आप एक्यूट पेशेंट हैं low back pain के, तो आपको ये एक्टिविटी अवॉइड करनी चाहिए। और अगर आपको रीच करना ही है नीचे, तो अपने घुटनों को मोड़ें और नीचे बैठ जाएं बिना अपनी कमर को झुकाए हुए, ताकि आपकी लंबर स्पाइन ज़्यादा से ज़्यादा ऑफलोडेड रहे। हैबिट नंबर एट, पुशिंग। कभी भी भारी सामान को पुल ना करें और जब भी पुश करना पड़े तो बिना कमर झुकाए अपने हिप से भारी सामान को पुश करें। Habit number nine, lifting weight. भारी सामान लिफ्ट करने से पहले हमेशा वज़न को डिवाइड कर लें और लिफ्टिंग से पहले कुछ लंबे सांस लें और अपने एब्डोमिनल मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट कर लें। इससे लंबर स्पाइन पर कुछ कम लोड पड़ेगा। और काम हो जाने के बाद अपनी बैक को थोड़ा पीछे की ओर झुकाएं और तीन चार बार ये स्ट्रेच करें। अरे, इन्होंने तो कुछ ज़्यादा ही कर दिया। Habit number ten, carrying weight. कभी भी अपने ब्रीफ केसेस या स्कूल बैग्स को एक हाथ में कैरी ना करें, हमेशा उनको शिफ्ट करते रहें। बैक पैक्स को दोनों शोल्डर्स पर कैरी करें और अगर आपको अपनी बॉडी के सामने कोई वेट उठाना है तो जितना हो सके उसको अपनी चेस्ट के क्लोज रखें। तो दोस्तों, ये थे वो दस हैबिट्स जो अगर आप अपनाएंगे तो back pain से दूर रहेंगे। लाइक के बटन को हिट करना ना भूलिएगा और इसी तरह के कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.